चलिए लास्ट वीडियो में, लास्ट क्लास में हमने कांग्रेस अधिवेशन पर चर्चा किया। लाइन से जितने इंपॉर्टेंट अधिवेशन हो सकते थे उसको देख लिए। और उसको तो आपको याद करना ही है। पूरा अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पचास नहीं बताया हूँ, बीच में छोड़ छोड़ के बताया तो सबको आपको याद रखना है, क्लियर? कभी भी डायरेक्ट वहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। लेकिन उसके अलावा हम और कुछ अधिवेशनों पे बात करेंगे, क्योंकि अब जितना भी नेशनल मूवमेंट है सब ये अधिवेशन के इर्द गिर्द घूमेगा, है ना। उसी के आगे बढ़ेंगे। अभी आज बंगाल विभाजन पढ़ेंगे, 1905 का, 1906 का, 1907 का अधिवेशन देखेंगे। यही पूरा नेशनल मूवमेंट चलेगा, ठीक। और यहीं से देश को आज़ादी मिलेगी, समझ लो। तो सारे अधिवेशन आपको याद रखना है। कल यहाँ तक पूरा पार्ट कवर कर लिए, याद है पक्का? चलो ठीक है, बताओ 1929 में कहाँ पे हुआ अधिवेशन? बढ़िया। 1925 में कौन किया? सरोजिनी नायडू, कानपुर। चलो याद है, ध्यान दीजिएगा। नरम दल गरम दल। जैसे अभी हमारे देश में एक प्रधानमंत्री है, देश वही चला रहे हैं, समझ लो, है ना। एक व्यक्ति के तौर पर देखें तो देश प्रधानमंत्री चला रहे हैं नरेंद्र मोदी जी। वैसे ही अंग्रेजों के तरफ से उस समय अंग्रेज तो भारत में राज कर रहे थे, तो जितना उनका क्षेत्र था वहाँ के लिए एक वाइसराय नियुक्त होता था, जो अचानक से बीच में क्लास में टपक गया है उसके लिए। तो वाइसराय कौन? जैसे प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी, वैसे कौन? वाइसराय। और वाइसराय का नाम था कर्जन, लॉर्ड कर्जन। इन लोग सब अपने आगे लॉर्ड लगा लेते थे, ठीक है, लॉर्ड कर्जन, जिसका कार्यकाल था 1899 से 1905, 1899 से 1905। हमने गवर्नर जनरल वाइसराय के सारे कार्यकाल सहित याद किए उनके नाम को, दुनिया भर का कोड याद किए नहीं, एला मनाली तो ओला मनाली, ऐसे याद किए। यहाँ किसी को नहीं मनाली है, यहाँ लाइन से हम लोग कर्जन पढ़े, फिर उसके अंतर्गत कुछ घटना पढ़े देखेंगे। नेशनल मूवमेंट के साथ साथ आप वाइसराय को याद करते चलेंगे। जैसे डफरीन आया, डफरीन को अलग से नहीं पढ़े, कांग्रेस का गठन हुआ उसी टाइम डफरीन भी आ गया, कवर हो गया, चौरासी से अट्ठासी। बस वैसे लॉर्ड कर्जन को याद रखना, इसका जो कार्यकाल था, टेन्योर था 1899 से 1905 था। और ये वो दौर था जहाँ पे राष्ट्रवादी भावना, नेशनलिज्म का जो बात था, राष्ट्रवादी भावना, राष्ट्रवादी की भावना पूरे देश में फैल रही थी। लोग अपना हित छोड़ के सार्वजनिक हित की बात करने लगे थे, देश के हित की बात करने लगे थे, क्लियर। और इस समय बैठा था कौन? लॉर्ड कर्जन। अब ये कर्जन सोच रहा था कि भैया कैसे इसको मैं कम करूं, कैसे राष्ट्रवादी भावना को कम करूं, क्योंकि अंग्रेजी सरकार को कहीं ना कहीं ये आभास हो गया था कि भैया हम बहुत ज़्यादा साल शासन नहीं करने वाले, हमको भारत को छोड़ के जाना पड़ेगा। लेकिन कितने दिन तक टाल सकते हैं, जितने दिन तक टालेंगे उतने हम अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करेंगे इंग्लैंड के। तो ये आभास तो हो गया था कि भैया बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं टिकने वाले हैं, लेकिन जब तक खींचा जाए।
तो लॉर्ड कर्जन 1903 में पहली बार उसके माइंड में ये बात आई कि भैया बंगाल को एक काम करते हैं, इसको विभाजन कर देते हैं। क्यों? जितनी राष्ट्रवादी भावना, इसका केंद्र बंगाल था, बुद्धिजीवी पैदा हो रहे थे बंगाल में, मूवमेंट चल रहा था बंगाल में, अभी पॉलिटिकल एसोसिएशन कितने सारे बंगाल में हुए, मतलब बंगाल के लोग, बंगाली लोग पहले जागरूक हो गए समझ लो। और बंगाल मतलब फिर से बोलूँगा, बंगाल मतलब आज का पश्चिम बंगाल भी, पूर्वी बंगाल भी, असम भी, बिहार भी, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ का थोड़ा सा और पार्ट, इतना पूरा बंगाल था। तो इसके माइंड में 1903 में आइडिया है कि क्यों ना मैं बंगाल को विभाजित कर देता हूँ, बंगाल पार्टीशन कर देता हूँ। तो 1903 में इसके माइंड में आइडिया है कि बंगाल को तोड़ दूंगा ना तो हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हो जाएगा, क्योंकि एक तरफ पूर्वी बंगाल में मुसलमानों की आबादी ज़्यादा थी और पश्चिमी में हिंदुओं की आबादी ज़्यादा थी। तो इसको लगा कि एक बार हिंदू मुस्लिम वाला दंगा करवा देता हूँ, तोड़ देता हूँ उन लोगों को, तो आपस में ही लोग लड़ते बढ़ते रहेंगे, ये राष्ट्रवादी तरफ इधर ध्यान नहीं जाएगा। और ऐसा ही हुआ। अब जैसे 1903 में इसके आइडिया आया, सारे नेता जागरूक हुए, ये अफवाह फैल गई कि भैया बंगाल का विभाजन होने वाला है, विभाजन होने वाला है, सारे नेता लोग एक्टिव हो गए, विरोध करने लग गए और खुल के ये बात सामने आई 1905 में, जुलाई 1905 में ये घोषणा हो गई कि भैया आगे चल के 16 अक्टूबर से ये बंगाल विभाजन लागू हो जाएगा, प्रभावी हो जाएगा। और इसके तहत क्या किए, <clears throat> ये सपोज बंगाल है, इसको बांट दिए, ये आपका पूर्वी बंगाल हो गया, ईस्ट बंगाल, पूर्वी बंगाल, ईस्ट बंगाल, और ये वाला हो गया वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में जो मेजर पोर्शन कवर हुए वो कौन था? बंगाली था, मतलब वेस्ट बंगाल वाला बंगाल हो, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। ईस्ट बंगाल के खाते में आया, आज का भी बांग्लादेश लिख रहा हूं ना मैं, बांग्लादेश लिख रहा हूं, प्लस असम। ये अब ये टोटल बंगाल की आबादी लगभग उस समय 8 करोड़ थी। कितना? 8 करोड़, राउंड फिगर बता रहा हूं, 8 करोड़। जैसी बंगाल विभाजन हुआ, सारे नेता लोग बोले यह तो हमको तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। कर्जन से पूछा गया तो कर्जन ने इसका सीधा साफ ये जवाब दिया, और काफी हद तक सही भी था, लेकिन मकसद कुछ और था। इसने बोला कि भैया बंगाल की आबादी 8 करोड़ है, ये पूरे देश की आबादी का एक चौथाई है, इतना बड़ा प्रांत हम अकेले नहीं संभाल सकते, इतने बड़े प्रांत का प्रशासन कोई एक यूनिट नहीं कर सकता, उसको 2 यूनिट में बांटना ही पड़ेगा। ठीक, 8 करोड़ का आबादी एक चौथाई, मतलब अगर टोटल 32 करोड़ पॉपुलेशन रहा होगा, 8 इधर ही भरे हुए, तो कर्जन का भी कहना सही था, बहाना सही था, समझ लो, है ना। लेकिन कारण कुछ और था, बांटने का इरादा था। और कैसे, अगर टोटल पॉपुलेशन को देखते तो यहाँ पे मेजोरिटी रहती हिंदू, हिंदू मेजोरिटी रहती, क्लियर। अब इसको बांट दिए तो ये वाले क्षेत्र में मेजोरिटी कौन हो गए? मुस्लिम। इधर वाले क्षेत्र को ऐसे बांटा गया कि मेजोरिटी कौन आ जाए? मुस्लिम। और ये राष्ट्रवादी भावना से हट के मुसलमान लोग अपना हित चाहने लगे, क्योंकि उन लोगों को तो भैया एक अलग राज्य मिल रहा था ना, वहां से अगर कोई चुनाव खड़ा होता हाँ तो वहाँ के नेता होते, बट मेजोरिटी हिंदू में नहीं खड़ा होते, मुसलमानों को तो वहीं पे बांट दिए। और इसी का कारण था 1905 में ये बंगाल विभाजन हुआ और 1906 में मुस्लिम लीग नामक एक संस्था बन गई, उसका प्रभाव था समझ लो। ठीक है, तो इसकी चाल कामयाब हुई। तो यहाँ पे कौन मेजोरिटी में आ गए? मुस्लिम मेजोरिटी में आ गए। हिंदू को यहाँ पे माइनॉरिटी बना दिया गया। आठ करोड़ में मेजोरिटी थी हिंदुओं की, बट बांटने के बाद हिंदू यहाँ पे माइनॉरिटी में आ गए, अल्पसंख्यक हो गए। और इधर वाले में बंगाली हिंदू और उड़िया और बिहारी वाले लोग को अलग कर दिए। तो बंगाल में जो बांग्ला भाषी लोग ज़्यादा थे उनको अल्पसंख्यक बना दिए हिंदू में। ठीक, इतनी सी बात समझ आई। ईस्ट बंगाल का जो कैपिटल था वो था ढाका, जो आज बांग्लादेश का है, और वेस्ट बंगाल का था कोलकाता। तो वैसे भी भारत की राजधानी पहले कोलकाता थी, आगे चल के जब बंगाल विभाजन रद्द हुआ तो कोलकाता से दिल्ली शिफ्ट किया, आज दिल्ली है ना, तो उन्नीस सौ ग्यारह बारह में हुआ था। तो इसकी राजधानी क्या? कोलकाता। इधर ईस्ट बंगाल की राजधानी क्या? ढाका। अब जैसे ये विभाजन प्रभाव में आया, सारे नेता एक्टिव हुए, है ना, और लोगों का <clears throat> कांग्रेस से विश्वास उठ गया, कांग्रेस से विश्वास उठ गया। और कांग्रेस में <clears throat> दो प्रकार के पार्टी थी, समझ लो, दो प्रकार की विचारधारा मौजूद थी। उन विचारधारा के लोगों को बोला था एक नरमपंथी, नरमपंथी या नरम दल, और एक है गरमपंथी, मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट, गरमपंथी। नरमपंथी मतलब मॉडरेट और गरमपंथी एक्सट्रीमिस्ट। ये जो नरमपंथी थे इन लोग पीपीपी मॉडल पर चलते थे। प्रेयर, <coughs> क्या पी से प्रेयर मतलब प्रार्थना करेंगे, दे दो दे दो आजादी दे दो, ये मांग मान लो, ठीक। पी से प्रोटेस्ट, पी से प्रेयर, पी से प्रोटेस्ट, और पी से हर चीज किस ढंग से करना है, पोलाइट वे में, मतलब अहिंसक होना चाहिए, शांतिपूर्ण होना चाहिए। क्लियर। प्रार्थना, याचिका ये बोला जाता है। तो उनका मांग का जरिया क्या था? प्रार्थना करेंगे, याचिका सौंपेंगे, विरोध करेंगे, लेकिन शांतिपूर्वक विरोध करेंगे। ये कांग्रेस लोग का मॉडल हुआ करता था। अब 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ तो लोग पूछने लग गए कि भैया इतने साल हो गए, लगभग 20 साल हो गए पार्टी बनाए हुए, तुम लोगों ने क्या किया? विश्वास उठने लग गया। इसी कांग्रेस के बीच में से एक नई विचारधारा, गरम दल, इन लोग यहाँ पे इन लोगों को मौका मिला कि 1905 में बंगाल विभाजन के बाद हम अपना धाक जमा सके। ठीक, तो यहाँ के नेता लोग एक्टिव हो गए। ये हो गया, लिख डाले, गोदागादी किए। वैसे सब नोट्स में लिखाया हुआ है, ये सिर्फ समझाने के लिए। तो 1905 के बाद जितने भी गरमपंथी नेता थे सब एक्टिव हो गए। बॉम्बे और पुणे में बॉम्बे और पुणे में एक बार मैं स्टोरी कनेक्ट करा देता हूँ और फिर वापस नोट्स में जाएंगे। बॉम्बे और पुणे में बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य की उपाधि थी, ये एक्टिव हो गए। पंजाब में, अरे बॉम्बे पुणे बोल रहा हूँ, छोटा सा मुंबई पुणे आज का नहीं, बॉम्बे पुणे लगभग महाराष्ट्र पूरा। पंजाब मतलब पाकिस्तान तक पंजाब। पंजाब में लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय और अजीत सिंह, ये प्रसिद्ध नेता थे ना उधर के। और मद्रास में, मतलब नीचे मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई, पी चिदम्बरम है, ये सी पिल्लई, नहीं समझे, दोनों सीपी हैं लेकिन फुल फॉर्म आगे हो गया, ठीक है। चिदम्बरम पिल्लई, एक पी चिदम्बरम, पिल्लई चिदम्बरम, ये चिदम्बरम पिल्लई, नहीं समझा, ठीक। तो ये सब नेता एक्टिव हो गए। और सबसे पहले 1905 में देखो ये नेता तो एक्टिव हो गए, और बंगाल में खुद, बंगाल में खुद बहुत ही प्रसिद्ध नेता सुरेंद्रनाथ बनर्जी 20 साल पहले से काम करते आ रहे हैं, Indian national association, civil service में चयनित भी थे, निकाल दिए गए अलग बात है, चयनित थे, ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन में फेल हो गए। सुरेंद्रनाथ, सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और एक और बहुत प्रसिद्ध नेता थे कृष्ण कुमार मित्र, कृष्ण कुमार मित्र, ये दोनों बंगाली, बोले बंगाल को तोड़ोगे। इन लोगों ने यहाँ पे विरोध किया और एक नया कंसेप्ट लेके आया, बोला भैया हम इसके बंगाल विभाजन के खिलाफ एक मूवमेंट चालू करेंगे जिसको बोलेंगे स्वदेशी, इसको क्या बोलेंगे, स्वदेशी, स्वदेशी मूवमेंट। और साथ ही साथ स्वदेशी मूवमेंट तो चालू करेंगे ही, स्वदेश की वस्तुओं का उपयोग करेंगे ही और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करेंगे। तो इस आंदोलन का नाम पड़ गया स्वदेशी और बहिष्कार, स्वदेशी और बहिष्कार, Swadeshi and boycott, Swadeshi and boycott movement. तो 1905 में बंगाल विभाजन के बाद एक मूवमेंट चला 1905 में ही, जिस मूवमेंट का नाम था स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन। ये सारे लोगों ने मिलके एक बैठक की, बोले देखो अंग्रेजों को सबसे बेहतरीन अगर चोट पहुंचाना है उनके सामान का उपयोग मत करो, बहिष्कार कर दो। खास करके सबसे ज़्यादा व्यापार तो कपड़े का होता था, उधर मैनचेस्टर से बन के इधर आता था और कपड़े सब पहनते थे, और जितने रईस लोग थे उस ट्रेंड को फॉलो करते थे, उस फैशन को फॉलो करते थे, कोट जीन्स टाई सब। आज यही है कि नहीं, कोई पहन रहा है क्या, धोती पहन के आता है कोई? नहीं पहन के आता। तो उस समय से चले आ रहा था, तो काफ़ी लाभ होता था। बोले कपड़े बहिष्कार कर दो, तो फिर पहने क्या, पत्ता पहन के घूमे? नहीं, स्वदेशी का उपयोग करो, धोती उपयोग करो, कुर्ता पहनो, जो भी है स्वदेशी आइटम यूज करो। दूसरे स्कूल मत जाओ, तो क्या पढ़े ही नहीं? नहीं भैया खुद का स्कूल खोलो, ठीक। सरकारी सेवाओं का त्याग कर दो, सब जो जो उसमें गवर्नमेंट जॉब छोड़ दिए। दो साल बाद मूवमेंट बंद हो गया, पछता रहे रहे वापस ले भाई रेजिग्नेशन। <laughs> ठीक है, तो सारी तरीकों से विदेशी हुकूमत का बहिष्कार कर रहे थे, समझ लो, मतलब विदेशी मतलब कौन, ब्रिटिशर्स, और अपना स्वदेशी आइटम चलाने वाले। और ये मूवमेंट धीरे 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 इतना प्रसिद्ध हुआ, कोई भी नया चीज़ चालू होता है ना तो सब उसको फॉलो करते हैं, नया ट्रेंड चलता है सब फॉलो करते हैं, ठीक। तो इसको भी फॉलो किया गया। लोग शादी होता था तो दहेज में कोई सामान देते थे, बोले विदेशी आइटम नहीं होना चाहिए। विदेशी आइटम आया तो दूल्हा मना कर देगा कि नहीं भाई मैं शादी नहीं करूँगा, ऐसा सिस्टम था। इधर लड़की वाले को मालूम चला कि लड़का भारी वाला कपड़ा पहन के आ गया, विदेशी कपड़ा पहन के आ गया, तो शादी से मना कर देती थी। दोनों एग्री हो गए, लेकिन पंडित को मालूम चला कि इधर कुछ लेन देन हुआ विदेशी वाला, बोलता था पूजा नहीं करूंगा। इस स्तर तक, वाकई में इस स्तर तक ये मूवमेंट फैला और काफ़ी अच्छा मूवमेंट था। इतिहासकार बताते कि आज़ादी वहीं पे मिल जाता दो चार पाँच साल में, लेकिन आगे चल के सूरत विभाजन के बाद ये ठंडा पड़ गया। इस स्तर तक ये फैला हुआ, सब वंदे मातरम वंदे मातरम का गाना गाने लगे और इसका थीम हो गया 1905 के स्वदेशी मूवमेंट का थीम बन गया था वंदे मातरम। वंदे मातरम जो गीत है, क्लियर समझ आ रहा है इतना, है ना? वंदे मातरम, लोग वंदे मातरम गाने लगे। क्या? वंदे मातरम। और राखी दिवस के रूप में मनाए इसको, राखी दिवस। राखी जैसे भाई बहन को मानती है, बहन भाई को बांधती है, वैसे इन लोग भाई भाई बांधने लगे। हिंदू मुस्लिम अलग हो गए थे ना, तो बोले कि नहीं भैया हम भाई भाई हैं, ठीक है, तो बांध दिए। तो इसमें कोई नहीं भागा, स्कूल में राखी दिवस रख देते थे, सब लड़के गया। <laughs> दस साल से इसी स्कूल में टिका हुआ हूँ, किसी एक की वजह से, एक राखी दिवस की वजह से दस साल का मेहनत बेकार। तो गोल मारते थे कि नहीं मारते थे? ठीक, लेकिन इधर कोई गोल नहीं मारे, बोले हिंदू मुस्लिम सब भाई भाई हैं, ठीक है। तो वंदे मातरम गाने लगे, वंदे मातरम थीम हो गया, राखी दिवस मनाए, लोग एक दूसरे को प्रेरित किए कि भैया पूरा आइटम क्या स्वदेशी रखना, बहुत अच्छे स्तर पर फैला। और कांग्रेस को ना चाहते हुए भी इस मूवमेंट का, इस आंदोलन का समर्थन करना पड़ा, क्योंकि वैसे ही कांग्रेस से विश्वास उठ गया था, बोले भाई ये ये वाला मजा आ रहा है, ये वाला आंदोलन करने में मजा आ रहा है, बोला ठीक। तो कांग्रेस को सपोर्ट करना पड़ गया। और कांग्रेस का 1905 वाला अधिवेशन, 1905 6 7 याद आ रहा है कि 1905 कौन किया बताओ? गोपाल कृष्ण गोखले बनारस में। तो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ 1905 में बनारस में। कहाँ? बनारस में, बनारस में अधिवेशन हुआ। तो दिसंबर 1905 में बनारस में अधिवेशन हुआ कांग्रेस पार्टी को, और इसके नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि कट्टर नरम दल थे, है ना, नरम दल वाले थे, लेकिन बहती गंगा में हाथ धोना था, क्रेडिट लेना था, बोले ठीक है हम समर्थन करते हैं, तो इसको समर्थन दिया गया। ये जो स्वदेशी आंदोलन चल रहा था ना, उसको 1905 में समर्थन मिल गया। लेकिन यहीं से वाद विवाद का कारण बन गया, किसके? नरमपंथी और गर्मपंथियों के बीच एक खाई पैदा हो गई, क्लियर। लेकिन करना पड़ा मजबूरन में, तो समर्थन किया 1905 में। अब बंगाली विभाजन तेजी से बढ़ रहा था, आगे चल के 1906, 1906 में कलकत्ता में, कलकत्ता वहीं जहां बंगाल मूवमेंट हो रहा है, पीक पॉइंट पे है, वहीं कलकत्ता में एक अधिवेशन हुआ।
किसकी अध्यक्षता में? दादा भाई नौरोजी। लेकिन यहाँ पे गर्मपंथी चाह रहे थे कि नेता हमारे डिपार्टमेंट से हो और नरमपंथी भी चाह रहे थे हमारे डिपार्टमेंट से हो। गर्मपंथी इसलिए चाह रहे थे क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा रिजोल्यूशन इस संबंध में प्रस्ताव पास करवा दे, ज़्यादा से ज़्यादा रिजोल्यूशन पास करवा दे। और वो तब होता जब लीडर कौन बनते, गर्मपंथी का कोई नेता बनता, ठीक है। और नरमपंथी भी अपना कैंडिडेट खड़ा कर दिए, नहीं भैया हम बनेंगे, हम बनेंगे, हम बनेंगे। दादा भाई नौरोजी, वाद विवाद की स्थिति आ गई, जो 1907 में विभाजन होना था वो 1906 में ही हो जाता, लेकिन दादा भाई नौरोजी आए और एकदम सम्मानीय व्यक्ति थे कि बैठ बोल दिया मतलब बैठो, खड़े होकर बोले, ऐसा था, ठीक है, समझ आई बात। तो 1906 में दादा भाई नौरोजी के मध्यस्थता के कारण तो उस टाइम मामला ठंडा हो गया और दादा भाई नौरोजी अध्यक्षता कर लिए, तो तुम दोनों बैठो मैं करता हूँ, तो ये अध्यक्षता किए। लेकिन फिर भी एक्सट्रीमिस्ट की, गरम दल की यहाँ पे इस सेशन में जीत हो जाती है। किस तरीके से दादा भाई नौरोजी ये बोल देते हैं कि अब से स्वराज हमारा लक्ष्य है, कांग्रेस का लक्ष्य क्या है? स्वराज, ठीक है, स्वराज। तो स्वराज शब्द दिया किसने? दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द दिया। स्वराज से, स्वराज अब से हमारा लक्ष्य हो गया, ठीक। 1906 में कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी ने स्वराज, यहाँ पे भी जीत हो गया किसका? गरम दल का। अब 1907 की बात आती है, 1907 की बात आती है, ये स्वदेशी मूवमेंट अभी भी चल ही रहा है, ठीक है, चल ही रहा है, अभी ध्यान देना, अभी खत्म नहीं हुआ है। अब आता है 1907। 1907 में ये अधिवेशन होने वाला था पुणे में, डिसाइड किए गए थे कि पुणे में ये अधिवेशन होने थे, होने वाला था। और पुणे में एक धाकड़ नेता बैठे हुए थे बाल गंगाधर तिलक, जो कि एक गर्म दल के विचारधारा के लोग थे, गर्मपंथी लीडर थे, एक्सट्रीमिस्ट। अब कांग्रेस को ये मालूम था कि अगर अधिवेशन पुणे में हो गया तो यहाँ पे भी जीत किसकी हो जाएगी? गर्मपंथियों की, ठीक, अपनी बहुत सारी मांगे मनवा लेंगे। और गर्मपंथी नेता ये चाहते थे कि जैसे बंगाल में मूवमेंट चल रहा है ना, स्वदेशी बहिष्कार इतना अच्छा मूवमेंट चल रहा है, इसको कांग्रेस, उन लोग एक्सट्रीमिस्ट ये मांग कर रहे थे कि कांग्रेस खुले मंच पर ये बोले कि हम इसका समर्थन करते हैं और पूरे भारत में इसको लागू करते हैं। एक बार कांग्रेस ये बोल देती बात खुले मंच पे तो सबके सब फॉलो करते हैं, अंग्रेज भाग जाते हैं। लेकिन कांग्रेस नहीं कर रही थी, उसका भी कारण था। देखो कोई गलत नहीं, सबके अपने अपने विचारधारा, सबका अलग अलग तरीका। महात्मा गांधी भी उतने ही सही है जितने सुभाष चंद्र बोस थे। वो क्या अपने लिए कर रहे थे, अपने लिए आज़ादी मांग रहे थे? वो तो बढ़िया पढ़े लिखे थे, पैसे कोई कमी नहीं, कितना जमीन था उनका मालूम नहीं, जितना भूपेश बघेल के पास नहीं है, जितना मोदी के पास नहीं, उससे ज़्यादा पैसा था उनके पास। लेकिन लड़े नहीं लड़े दूसरे, तो अपने तरीके से लड़ रहे थे, इसलिए दूसरे लोग गलत हो जाते हैं, सब ठीक अपने जगह। लेकिन कांग्रेस क्यों नहीं चाह रहा था इसको प्रमोट करना, उसका कारण था 1909 में आने वाला मॉर्ले मिंटो सुधार, मार्ले मिंटो सुधार, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स, ठीक, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स 1900 में, 1909 में ये आया, लेकिन 1907, 1905, 1906 में ये आने वाला था। और कांग्रेस की नीति रहती थी कि भैया हम संवैधानिक तरीके से मांग रखें, संवैधानिक तरीके से बदलाव लाएं। 1909 में मॉर्ले मिंटो सुधार आने वाला था और कांग्रेस को लगता था कि इतने दिनों से, इतने सालों से हमने जो संबंध बनाया अंग्रेजों के साथ, अगर ये विरोध में पार्टिसिपेट करेंगे तो सब संबंध खराब हो जाएगा और ये सुधार में हमको कुछ नहीं मिलेगा, मार्ले मिंटो रिफॉर्म में कुछ नहीं मिलेगा। तो कांग्रेस की उम्मीद इससे टिकी हुई थी 1909 वाले मार्ले मिंटो रिफॉर्म से, इसलिए इसका समर्थन नहीं कर रहे थे। 1907 में अधिवेशन पुणे में होने वाला था और बता दिया वहां पे बाल गंगाधर तिलक इंतजार कर रहे थे कि यहाँ एक बार आए तो, तो यहाँ अध्यक्षता मैं करूंगा। अभी तक गरम दल वाले लोग को अध्यक्षता करने का मौका नहीं मिला, 1920 तक मौका नहीं मिला। सोचो 1920 तक उनको दूर रखा गया कि भैया तुम आ जाओगे तो हम कहाँ जाएंगे। तो पुणे में ये होने वाला था, लेकिन लास्ट टाइम में कांग्रेस जालसाजी कर देती है, पुणे से हटा के इसको सूरत कर देती है। सूरत, महात्मा गांधी वाला गरम दल नरम दल। तो 1907 में पुणे में होने वाला था, लेकिन अब कहाँ हो गया, सूरत में। इसलिए 1907 का सूरत अधिवेशन पढ़ते हम लोग। और चेंज करने का कारण एक ही था, बाल गंगाधर तिलक। वहाँ उसके बहुत सारे समर्थक, कुछ भी ऊंच नीच होता तो सब घेरे हुए थे, और हो ही गया सूरत में तो होने ही वाला था, मारपीट हुआ, दंगा हुआ, तो सूरत में हो गया। अब गरमपंथियों के बाद मजा नहीं आया, रास नहीं आया, तो इन लोग क्या किए, सूरत में अधिवेशन होने से पहले बहुत सारे जनसभाएं लेने लग गए। पहले जा जा भाषण दे दिए, अधिवेशन नहीं हुआ था उससे पहले भाषण दे दिए, उन लोग पूरा लोगों का सपोर्ट ले लिए। 1907 में सूरत का अधिवेशन हुआ। अब <clears throat> मैंने बोला था मीटिंग स्टार्ट करने से पहले, मीटिंग स्टार्ट करने से पहले मतलब वहाँ बैठे हुए बातें करने से पहले एक प्रेसिडेंट आपस में चुनते थे। अगर सर्वसम्मति से चुन लिया गया तो ठीक है, नहीं तो क्या होता था, चुनाव होता था, मतलब आपस वोटिंग कर लो, कोई एक कैंडिडेट जीत गया वो प्रेसिडेंट बन जाएगा, ठीक। अब कैंडिडेट के लिए गर्मपंथी चाहते थे कि हमारे तरफ से या तो बाल गंगाधर तिलक या लाला लाजपत राय, क्योंकि दोनों ये धाकड़ नेता थे, लाल बाल पाल, तो लाला लाजपत राय या बाल गंगाधर तिलक ये नेता बने। और नरमपंथी के लोग चाहते थे कि हमारे नेता कौन बने, रासबिहारी घोष। रासबिहारी घोष, ठीक है, घोष, रासबिहारी घोष। अब ये वाद विवाद हो ही रहा था कि हमको बनाओ हमको बनाओ, वोटिंग कर देते हो हम हार जाते हैं, वोटिंग में तो हार जाते थे, चुनाव में हार जाते थे, इसलिए नहीं बन पाते थे, है ना। लेकिन बोले बनाओ बनाओ, फिर लेकिन इन लोग को लगा बाल गंगाधर तिलक को कि अभी मूवमेंट इतना अच्छा चल रहा है, बहुत सारे लोग हमारा समर्थन करेंगे, बोले वोटिंग कराओ, चलो वोटिंग कराते हो ना, वोटिंग कराओ, करा दिए, हार गए, ठीक है। एक तो वहीं पे चल रहा है इन लोग का, ठीक है, रासबिहारी घोष जीत गए। अब इसकी अध्यक्षता कौन करने लगे, रासबिहारी घोष। मीटिंग चल ही रहा था कि लाला लाजपत राय कुछ बोलना चाह रहे थे, उसको मदन मोहन मालवीय नाम के एक नेता है, मिलेंगे मदन मोहन मालवीय, ये बार बार शांत करा दे रहे थे। जैसे अभी लोकसभा ये सब देखे होगे अगर सेशन, तो अरे बैठो भाई बैठो करके एक जन हथौड़ा लेके बैठे रहता है, धन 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 धन, ठीक है, बोलने नहीं देता विदेशी वाले, विदेशी बोलता हूँ जो अपोजिट सरकार होती है, है ना, उनको बोलने नहीं देते। बस वैसे ही लाला लाजपत राय कुछ बोलने के लिए उठते थे, बस चुप बैठ, उसको बैठा देते थे। अब इसी बीच बाता बाती में बहुत देर हो गया, बैठ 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 करके कोई जूता निकाल के फेंक दिया और ये पड़ गया फिरोज शाह मेहता को। ये नहीं पूछा जाएगा कौन सा जूता था, कितने नंबर का और किसको पड़ा, लेकिन ये जूता पड़ गया फिरोज शाह मेहता को। तो ये नरमपंथी बहुत बड़े नेता थे ना, नरमपंथी फिरोज शाह नेता, फिरोज शाह मेहता गांधी जी खास थी और सुभाष चंद्र बोस के कट्टर विरोधी। तो फिरोज शाह मेहता को जूता पड़ गया, तो जो नरमपंथी थे पूरा तुरंत क्या हो गया, <laughs> गर्म, जूता पड़ जाएगा मूड खराब नहीं होगा। तो इधर से भी जूता फेंक दिए। अब ये जूता पड़ गया किसको, लाला लाजपत राय को। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी खकवा गए, फिर वो मारा पीटी एक आध दो धर के पीट दिए। इतना मारा पीटी हुआ कि पुलिस बुलाना पड़ गया, पुलिस आया और सारे गर्मपंथी लोग को बाहर भगा दिए। और यहीं से हो गया 1907 का सूरत विभाजन, नरम दल और गरम दल अलग। ठीक है, जो आगे चल के 1916 में, ठीक, तो समझ आया 1907 का सूरत विभाजन काहे हुआ, है ना। तो यहीं से क्या हो गया, नरमपंथी और गरमपंथी अलग हो गए। नरमपंथी और गरमपंथी हैं, क्या हो गया, ब्रेकअप हो गया इन लोगों का। ठीक, अब 1907 का ये विभाजन एक ही पार्टी को लाभ पहुंचाया है, कौन से पार्टी को, ब्रिटिशर्स को। बाद में ये रियलाइज हुआ 1907 के बाद, गरमपंथियों को भी रियलाइज हुआ, नरमपंथियों को रियलाइज हुआ कि भैया हम दोनों एक दूसरे की ज़रूरत थी और अलग हो गए। अब नरमपंथी को लगता था कि हमारा प्रभाव है, प्रभाव उनका नहीं था, पार्टी बनाए, हाँ धाक जरूर था, लेकिन ग्राउंड लेवल पे काम कौन कर रहे थे, गरमपंथी लोग, उनके वजह से जुड़े हुए थे, ये चीज़ रियलाइज़ हो गई उनको। और अंग्रेज भी उनकी बात मानते थे कि अगर नरमपंथी जैसे नेता, कांग्रेस जैसी संस्था नहीं रही तो एक्सट्रीमिस्ट लोग अलग से संस्था बना के लीड करेंगे, हमारे लिए घातक होगा। और गर्मपंथी लोग को जो पॉलिटिकल छूट मिल रही थी ना, लिबर्टी मिल रही थी, जो छूट मिल रही थी, कुछ भी बोल रहे हैं, कुछ भी आंदोलन कर रहे हैं, वो इसी वजह से क्योंकि नरमपंथियों का साथ था, कांग्रेस की छत्र छाया में कर रहे थे। और यही हुआ 1907 का जैसे ही विभाजन हुआ, सारे के सारे नेता पकड़ के जेल में डाल दिए गए। तो 1905 का जो स्वदेशी आंदोलन, इतना बड़ा मूवमेंट बंद कैसे हुआ? बाल गंगाधर तिलक जेल, अजीत सिंह जेल, लाजपत राय भग गए, बाकी लोग को जेल हो रहा था ना, वो ब्रिटेन निकल गए, यूएसए, बहुत साल बाद वापस आए। ठीक, तो सबके सबको क्या हो गया, जेल हो गया। और कई लोग को जेल होने के बाद इतना टॉर्चर किया, जैसे अरविंद घोष, ये भी एक गर्मपंथी नेता थे, अरविंद घोष हो गए, बिपिन चंद्र पाल हो गए। हालांकि अरविंद घोष को फंसाया गया था कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के तहत, लेकिन उनको दो साल में इतना टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया कि जेल से छूटने के बाद अरविंद घोष और बिपिन चंद्र पाल ये दोनों राजनीतिक संन्यास ले लिए, राजनीति से संन्यास ले लिए। कौन? अरविंद घोष और, ठीक, तो क्वेश्चन पूछा था कौन से ऐसे गर्मपंथी नेता थे जिन्होंने बाद में संन्यास ले लिया? अरविंद घोष, बंगाली थे वो भी।
तो इन लोग को मिला, अरे यार अभी काहे हम लोग को जेल में डाल दे रहे हैं बेटा, इससे पहले कांग्रेस का छत्र छाया था। तो सबको मालूम चल गया, दोनों को मालूम चल गया कि भैया दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी थे। काफ़ी प्रयास किया गया इसके मिलने का, लेकिन नहीं हो पाया। आगे चल के 1916 में इन लोगों का फिर से मिलन हुआ। इतनी सी कहानी समझ आई है, ये समझ आया गोदा <laughs> ठीक, मैं दिल की पूरी बातें लिखा दी आप। तो 1905 से चालू हुआ था, देखो लॉर्ड कर्जन उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे से 1905, लेकिन ये हीरो 1905 में बंगाल विभाजन करने के बाद चल दिया ये, ठीक है, ये चल दिया हीरो। फिर कौन आया, मिंटो आया। ठीक, ये पूरी कहानी समझ आई। तो चलो नोट से भी कुछ पढ़ लेते हैं। कांग्रेस में नरम दल और गरम दल 1885 से 1905 का दौर ये किसके प्रभाव में था पूछा था, तो नरमपंथियों के प्रभाव में था, नरमपंथी है ना। और कांग्रेस 1905 से 1909 किसके हाथों में थी, गरमपंथी के हाथों में थी, मतलब इनका प्रभाव ज़्यादा था। नरमपंथियों का योगदान ये पूछा नहीं जाएगा, बस ऐसे ही याद करने के लिए भी नहीं है, समझने के लिए है। नरमपंथियों का क्या योगदान था, आर्थिक शोषण की नीति की निंदा किए, संवैधानिक सुधार का प्रयास करते थे, प्रशासनिक सुधार की प्रयास करते थे, नागरिक अधिकारों की रक्षा की बात करते थे, ठीक है, ये नरमपंथियों का योगदान था। और नरमपंथी की विचारधारा ये थी कि आम लोग इससे नहीं जुड़ सकते, आम लोगों को कोई, कोई बात समझ आए तो, तो मतलब पर्सनली उन लोग अपने झगड़े से फुर्सत नहीं मिल रहा है, देश के बारे में क्या सोचेंगे, इन लोगों की विचारधारा थी। लेकिन गर्मपंथियों को मालूम था कि भैया शक्ति पावर तो भीड़ में ही है, जितना भीड़ उतना पावर, ठीक, संगठन में शक्ति है अकेले में। तो 1905 में बंगाल विभाजन हुआ, स्वदेशी आंदोलन यहीं से चालू हुआ। इसमें क्या किए, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करने लगे। गर्मपंथी चाहते थे कि स्वदेशी आंदोलन का प्रचार प्रसार बंगाल के साथ साथ पूरे भारत में हो, लेकिन नरमपंथी ऐसा नहीं चाहते थे। इसी को लेकर वाद विवाद हो गया। 1907 में सूरत विभाजन भी हो गया, तो सूरत विभाजन का कारण यही बना। अधिकतर नरमपंथी नेता शहरी थे। क्वेश्चन पूछा था, उसका पॉइंट आप लिख दिया। दादा भाई नौरोजी ने स्वशासन या स्वराज की मांग की 1906 कलकत्ता अधिवेशन में। 1906 का कलकत्ता अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता कौन की है, दादा भाई नौरोजी ने। ये सब प्रस्ताव पारित हुए, स्वदेशी आंदोलन, स्वशासन बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा, ये सब पॉइंट। तो नरमपंथियों के भी योगदान देखे, इनकी मांग देखे, गर्मपंथियों का क्या योगदान था, क्या सिद्धांत था। देखो ब्रिटिश शासन के खिलाफ घृणा, उन लोगों को लगता था ब्रिटिश सरकार के अंदर ही हम लोग काम कर लेंगे, अपना शासन संभालेंगे। उनको लगता था कि एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ रिफॉर्म कर लेंगे, चीज़ें सुधर जाएंगी। ये लोग को लगता था भैया ब्रिटिश शासन के खिलाफ घृणा पैदा करो, इसको भगाओ टोटल। उनको जनसमूह की शक्ति में विश्वास नहीं था, इनको जनसमूह की शक्ति में विश्वास था। मॉसेस नहीं है, मासेस है। स्वराज उनका मुख्य लक्ष्य था। उनको लगता था ब्रिटिशर्स के अंदर करेंगे, गर्मपंथियों को लगता था कि खुद का राज होना चाहिए, स्वराज होना चाहिए।
प्रत्यक्ष राजनीतिक भागीदारी, उनको लगता था प्रशासन में सुधार हो, इनको लगता था कि प्रशासन में हम खुद बैठे और खुद सुधारें। तो ये नॉर्मल पॉइंट है, वहाँ से पूछा नहीं जाएगा। गर्मपंथी नेता में फ़ेमस नेता कौन थे? लाल बाल पाल, बचपन से पढ़ते लाल बाल पाल। लाल से कौन? लाला लाजपत राय। बाल से बाल गंगाधर तिलक, पाल से बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष, ये दोनों संन्यास ले लिए थे, इनको जेल में डाल दिए थे। लाला लाजपत राय हाँ चले गए बाहर। क्लियर? चलिए, तो थोड़ा ये गर्मपंथी के, गर्मपंथी जो नेता हैं उनके बारे में थोड़ा सा सुन लेते हैं, याद करने वाली चीज़ें देखो याद करा देता हूँ। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, थोड़ा सा जान लो। लाला लाजपत राय, इनको शेरे पंजाब और पंजाब केसरी बोला था, भगत सिंह को नहीं, है ना। शेरे पंजाब लाला लाजपत राय, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय। आगे चल के इनकी मृत्यु हो जाती है 1928 में। कारण था साइमन कमीशन। साइमन कमीशन कैसे कारण था? साइमन कमीशन के बारे में पढ़ेंगे। साइमन कमीशन का गठन 1927 में हुआ, स से साइमन, स से सत्ताईस, लेकिन ये भारत पहुंचा था अट्ठाईस। जो आयोग था, आयोग मतलब सात लोगों की ये समिति थी, तो उसी का विरोध कर रहे थे वहाँ। जैसे ही आया था तो लाठी चार्ज हुआ, दो तीन लाठी इनके सर पे पड़ गया, तुरंत तत्काल मृत्यु नहीं, कुछ दिन बाद उस इंजरी से इनका डेथ हो गया। ठीक है। इनके गुरु कौन थे? मैजिनी को इन्होंने गुरु माना था। ये इटली के राष्ट्रपिता, जैसे इधर के राष्ट्रपिता कौन? महात्मा गांधी, वैसे इटली के राष्ट्रपिता मैजिनी। मैजिनी की book the duty of man, इसका उर्दू में अनुवाद लाला लाजपत राय ने किया, थोड़ा बहुत फैक्ट्स है याद रख लेना। फिर बाल गंगाधर तिलक, ये बहुत सारे ये सब क्वेश्चन पूछा गया। इंडियन नेशनल कांग्रेस पर अनुनय विनय विरोध का आरोप किसने लगाया? बाल गंगाधर तिलक बोले कि तुम सिर्फ प्रार्थना याचना करते रह जाओगे, तुम सिर्फ भीख मांगते रह जाओगे, मिलेगा कुछ नहीं। इसको क्या बोल दिया? भीखमंगे को संस्था बोल दिया। क्या? भिखमंगों की संस्था बाल गंगाधर तिलक ने बोल दिया। किसको? कांग्रेस को। बैगिंग इंस्टीट्यूट किसने बोला? बाल गंगाधर तिलक। तो बी से बाल गंगाधर तिलक, बी से बैगिंग इंस्टीट्यूट, है ना। आईएनसी की नीति समाप्त हो गई बाल गंगाधर तिलक के लीडरशिप में। ओके, ये सब क्वेश्चन वाले को डायरेक्ट पॉइंट बना के लिख दिया हूँ जो क्वेश्चन पूछे गए थे। आईएनसी गर्मपंथी के प्रभाव में कब आया? 1905 या 1906 के बाद, जब स्वदेशी आंदोलन हुआ। भारतीय शांति का जनक बाल गंगाधर तिलक को बुलाता है, किसने बोला? वैलेंटाइन शिरोल ने। देखो इस समय वैलेंटाइन शिरेल को अंग्रेजी सरकार के द्वारा भेजा गया भारत में और बोले कि पता लगाओ भैया इतनी अशांति कहाँ है। तो वैलेंटाइन शिरोल ने अपने रिपोर्ट में ये बात बताई कि भैया दो लोग अशांति के कारक है, संस्था के रूप में अगर देखा जाए तो आर्य समाज और व्यक्ति के रूप में देखा जाए तो बाल गंगाधर तिलक। समझ आई बात? ठीक। तो वैलेंटाइन सिरोल ने बोला। बाल गंगाधर तिलक के बारे में और पढ़ लेते हैं। 1908 में इनको छह साल के लिए जेल हो गया था, मांडले जेल। मांडले जेल कहाँ है? बर्मा। बर्मा कौन सा? म्यांमार, आज का जो म्यांमार है। 1908 से 1914 में, 1914 तक छह साल के लिए जेल हो गया था बाल गंगाधर तिलक को।
और कारण क्या था? देखो, केसरी पत्रिका के कारण। केसरी पत्रिका जो था वो किस पे था? मराठी भाषा में था। इनकी दो पत्रिका फेमस पत्रिका याद रखना, एक मराठा और एक केसरी। मराठा और केसरी। मराठा मराठी में नहीं था, ध्यान रखना, मराठा मराठी में नहीं था, भाषा भी पूछा था। मराठा जो था अंग्रेजी में था, केसरी जो था मराठी में था, है ना। और जेल जब हुआ वहां पे उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था गीता रहस्य, गीता रहस्य। अब इनको मालूम था कि भैया जनता जनार्दन में शक्ति मौजूद है, जितना ज़्यादा पब्लिक इकट्ठा करेंगे उतना ज़्यादा हमारे पास पावर रहेगा, जितना ज़्यादा समर्थन इकट्ठा करेंगे उतना ज़्यादा हम ठोस तरीके से अपनी बात रख पाएंगे अंग्रेज सरकार का। तो लोग कैसे आए, लोग कैसे आएंगे? तो देखना कभी भी भगवान के नाम पे या कोई बड़े लीडर के नाम पे लोग इकट्ठा हो जाते हैं। आप अपना पर्सनल हित बताओगे ना, आप अपना चेहरा सामने रखोगे नहीं आएंगे, लेकिन भगवान का नाम लेके मीटिंग कराओगे सब आ जाएंगे, है कि नहीं? तो पहले गणपति उत्सव जो चालू किया ना, गणपति महोत्सव मनाते हो कौन? बाल गंगाधर तिलक। अठारह सौ तिरानवे में गणपति महोत्सव चालू हुआ, चालू किए। तो जब समारोह होता था, आयोजन होता था, लोग आते थे तो वहाँ उन लोगों को संबोधन करते थे, संबोधित करते थे, अपना विचार उनके सामने प्रस्तुत करते थे, ठीक है। तो एक इसको जरिया बनाया गणपति महोत्सव। उसके अलावा भगवान के बाद उधर दूसरा स्थान महाराष्ट्र में आपको दूसरा नाम मिलेगा शिवाजी। भगवान को गाली देख निकल जाओगे, इसको नहीं, ठीक है। तो शिवाजी महोत्सव अठारह सौ पंचानवे, तो पहले भगवान आए फिर इंसान आए, ऐसा रखना। अठारह सौ तिरानवे में गणपति महोत्सव, फिर अठारह सौ पंचानवे में शिवाजी महोत्सव। ये दोनों किससे चालू किया? बाल गंगाधर तिलक ने। कारण एक था, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इकट्ठा करना, तो पूरा भीड़ इनके सामने आता था। ये कब से चला ही रहे थे, है ना। और उन्नीस सौ पाँच में फिर दमखम दिखाए। इनकी मृत्यु हो गई उन्नीस सौ बीस में। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि असहयोग आंदोलन का परिणाम किस नेता ने नहीं देख पाया, कौन नहीं देख पाया? तो आंसर था बाल गंगाधर तिलक, क्योंकि असहयोग आंदोलन आगे चल के उन्नीस सौ बीस में होता है, है ना। तो कौन नहीं देख पाए? बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा था तो यहीं से आंसर लिख दिया, इनकी मृत्यु कब होगी? उन्नीस सौ बीस में। एक ये भी क्वेश्चन पूछा था कि बाल गंगाधर तिलक की अर्थी किसने नहीं उठाई? ये क्वेश्चन पूछ दिया तो मैं डाल दिया पॉइंट बना के। तो महात्मा गांधी, सैफुद्दीन किचलू, शौकत अली, इन्होंने अर्थी उठाई थी। चौथा और कोई था? अब ये बकवास सा क्वेश्चन लगा मेरे, कौन अर्थी अर्थी उठाया, कौन बीच में थोड़ा चेंज कर लिया, ऐसे थोड़े क्वेश्चन पूछे, लेकिन पूछ दिया था। तो चौथा ऑप्शन नहीं था तो उसको नहीं लिखा। <laughs> तो एक जन स्टूडेंट आज से एक साल पहले, सर इसका अर्थी तीन लोग उठाए क्या? उठाए चार ही लोग रहेंगे भाई, तीन लोग का नाम मालूम है तो लिख दिया, और कहीं फिर गूगल में ढूंढा नहीं मिला, तो इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। उन्नीस सौ पाँच बंगाल विभाजन। देखो महात्मा गांधी ना कोई पॉइंट नहीं छोड़ते थे भैया लोगों का समर्थन इकट्ठा करने में, भले नेता गर्मपंथी वाले थे लेकिन गए अंतिम संस्कार में।
1905 में बंगाल विभाजन, स्वदेशी आंदोलन। अच्छा, बंगाल विभाजन के बारे में अब यहाँ से पढ़ते हैं, फैक्ट्स इसके बारे में भी देख लेते हैं। इतना सा फैक्ट्स है, लेकिन पूरी कहानी में आपको समझा दिया। ये modern history अच्छे से हो जाएगा अगर ये नेशनल मूवमेंट को अच्छे से पढ़ोगे ना, कनेक्ट करते करते, मैं बता रहा हूँ, कम से कम उसको ग्रहण करोगे, अच्छी समझ विकसित होगी modern history में, ठीक है। पॉलिटी और हिस्ट्री, ये दो सब्जेक्ट को तगड़ा करके रखना, आगे चल के कभी पीएससी में हाथ पैर मारने का सपना हो तो हिस्ट्री और पॉलिटी बहुत काम देगा। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ और यहीं से ही एक आंदोलन चला जिसका नाम था स्वदेशी आंदोलन। उन्नीस सौ उन्नीस, सॉरी, उन्नीस जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा हुई, 19 जुलाई 1905 की। तो सर 1903 वाला क्या डेट बताए थे, वहां से अफवाह उड़ना चालू हुआ था। कर्जन ने एक प्रस्ताव रखा था, है ना, ब्रिटिश सरकार को एक रिपोर्ट भेजा था कि ऐसा करने का सोच रहा हूँ, करूँ कि नहीं करूँ, बोले नेकी और पूछ पूछ। तो 1903 वाला था, वो नहीं पूछेगा, लेकिन ये डेट याद रखना, 19 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई, लागू नहीं किया गया, घोषणा हुई जुलाई में, 19 जुलाई 1905 बंगाल विभाजन की घोषणा। उसके बाद 7 अगस्त 1905 इसके खिलाफ कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा हुई और बहिष्कार प्रस्ताव पास हुआ, मतलब सब विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करेंगे। तो एक कौन सा 19 जुलाई 1905 डेट याद रखना, 19 जुलाई 1905 क्या हुआ, घोषणा हुई किसकी, और उसके जवाब में जस्ट जुलाई के बाद अगस्त आएगा, 7 अगस्त को इसके खिलाफ कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा हुई और बहिष्कार प्रस्ताव पास हुआ। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन प्रभावी हो गया। किस दिन? 16 अक्टूबर 1905। इसी दिन शोक दिवस मनाए, शोक दिवस था, ठीक है। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने लोगों को बोला कि राखी दिवस मनाओ, एक दूसरे को राखी बांधो। पहले सब भाग रहे थे, फिर बोला नहीं भाई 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 बांधना, अच्छा ठीक, तब ठीक है। तो राखी दिवस मनाए, क्लियर। और कौन सा गीत गाए? वंदे मातरम, ठीक है, क्लियर। रविन्द्रनाथ टैगोर ये दो देशों के राष्ट्रगीत के रचयिता है, मालूम किसके किसके? बांग्लादेश और अमार सोनार बांग्ला, लंबा चौड़ा चलता है वो बांग्लादेश, अगर मैच देखे होगे तो उससे पहले होता है नहीं राष्ट्रीय गान, तो अमार सोनार बांग्ला कौन लिखे? रविन्द्रनाथ टैगोर। और जनगण मन वाला भी रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है। चलिए, अब 1905 में जो चालू हुआ था स्वदेशी आंदोलन, उसका असफल होने का, असफल तो नहीं मतलब आगे चल के, आगे चल के असफल हुए, अपने मुकाम तक नहीं पहुंच पाए, उसके डिक्लाइन का कारण क्या था? नेताओं की गिरफ्तारी, ठीक है, गिरफ्तारी, कांग्रेस पार्टी का असहयोग, मतलब कोऑपरेट नहीं किए लोग, ठीक। लाला लाजपत राय भैया छोड़ के चल दिए, ब्रिटिश भग गए, और रहते भी तो क्या इधर जेल हो जाता। लाला लाजपत राय कहाँ भग गए? ब्रिटेन भग गए। और पूछा जाता है कि स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किन्होंने नहीं किया? दो पार्टी ने नहीं किया, किसानों ने और मुसलमानों ने, अधिकतर मुसलमान।
किसानों ने नहीं किया, मुसलमानों ने नहीं किया। मुसलमानों का तो समझ आ रहा था क्यों नहीं किया, क्योंकि भैया ये वाला इतना मेजोरिटी वाला एरिया अब मुसलमानों को मिल गया, ठीक, तो उन लोग तो खुश थे। और आगे चल के मैंने बताया इसका प्रभाव भी पड़ा 1906 में, ढाका में ही, ढाका में ही क्या बन गया, मुस्लिम लीग बन गया, है कि नहीं। किसान क्यों इससे नहीं जुड़े, कि क्यों इस आंदोलन से नहीं जुड़ पाए? किसानों को लगता था कि ये भैया जो चोचला है ना, सब बड़े लोगों का चोचला है, रिच क्लास पीपल की संस्था है, कौन, इंडियन नेशनल कांग्रेस, हमको इसमें कोई लाभ नहीं मिलेगा, ऐसी कम सामान है, ऐसी पहनने के लिए कुछ नहीं है, उसमें हम बहिष्कार कर दे तो हमारे पास क्या रहेगा, तुम दोगे? बोले नहीं, अपने खर्चे देना पड़ेगा। बोला इसमें हमको कोई लाभ नहीं है, ऐसी अंग्रेज बहुत कूटते हैं और इस आंदोलन में पार्टिसिपेट कर लिए, मालूम चल गया और कूटे। तो किसान लोग को भी इस आंदोलन से नहीं जोड़ पाया कांग्रेस पार्टी, ठीक है। चलिए, अब ये बंगाल विभाजन से काफ़ी ज़्यादा नाराजगी थी। अब दिल्ली दरबार एक ठोक, दिल्ली दरबार एक टॉपिक है, उसको हम पढ़ेंगे कल वाली क्लास में, शायद 1911 का दिल्ली दरबार का आयोजन, उसको पढ़ेंगे। बट अभी बता देता हूँ, बंगाल विभाजन ये रद्द हो गया, जैसा पहले था ना वैसे ही कर दिए, लगभग वैसे ही कर दिए। इस बात से काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी थी। 1911 में नए राजकुमार बने थे, नए राजा बने थे, कौन लोग, जॉर्ज पंचम। तो ये भारत आए, दीक्षा भारत भी हमारा ही कॉलोनी है, हमारा ही उपनिवेश है, तो चलो वहाँ जाया जाए और वहाँ मान सम्मान देखा जाए। तो आए थे, बढ़िया फूल वूल बिछाए और सोचे थे कि फूल माला की बरसात होगी, उसको भी जूतों तो फेंक के मार दिए, पत्थर तो फेंक के मार दिए। तो जॉर्ज पंचम नाराज़ हो गए, बोले ऐसा स्वागत स्वागत नहीं करोगे हमारा, किए लेकिन जूते पत्थर से कर दिए। तो जॉर्ज पंचम बुलाया किसको, हार्डिंग को, उस टाइम हार्डिंग था, 1910 के बाद से लॉर्ड हार्डिंग वाइसराय थे। बुलाया कि ये क्या है, तो बताया कि नाराज़ चल रहे लोग। क्यों नाराज़ चल रहे हैं, बताया बंगाल विभाजन, जब कर्जन आया था ना दो साल पहले, दो कार्यकाल पहले बोला हाँ, बोले बंगाल विभाजन करके चल दिया, अभी तक नाराज़ है लोग। बोला ठीक, तुरंत रद्द करो, अगले बार आऊँ तो ऐसा जूता चप्पल नहीं पड़ना चाहिए। तो बंगाल विभाजन को क्या कर दिए, रद्द कर दिए, ठीक है, बंगाल विभाजन को क्या कर दिए, रद्द कर दिए। तो 1911 में दिल्ली दरबार में जॉर्ज पंचम ने बंगाल विभाजन को रद्द करने का फैसला लिया। तो 1905 से 1911 तक बंगाल विभाजन अस्तित्व में था, समझ लो, है ना। और क्या घोषणा की है, तो ये भी किया कि अब कलकत्ता जो राजधानी है, बोले यहाँ से बाहर आते हैं और राजधानी कलकत्ता से कहाँ ट्रांसफ़र कर दिए, दिल्ली। तो राजधानी ट्रांसफ़र, कैपिटल ट्रांसफ़र की घोषणा कब हुई, अनाउंसमेंट कब हुआ, 1911 में। लेकिन दिल्ली राजधानी बना कब पूछे तो 1912 में। इस बात में घोषणा 1911, अनाउंसमेंट 1911, लेकिन एक्चुअल में कैपिटल ट्रांसफर हुआ 1912 में। क्लियर। अब लॉर्ड कर्जन आ ही गए हैं तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं।
लॉर्ड कर्जन अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच का कार्यकाल चला, सिंचाई आयोग की स्थापना की थी। बहुत सारे आयोग का स्थापना किया था कौन? कर्जन, है ना। तो उस किसके अध्यक्षता में किया गया था ये पूछा था। जैसे सिंचाई आयोग की स्थापना सर कॉलिन स्कॉट मानक्रिफ की अध्यक्षता में। बहुत सारा लंबा चौड़ा नाम है, तीन चार बार पढ़ोगे याद हो जाएगा, लेकिन एक वर्ड याद रखना कॉलिन। तो सिंचाई आयोग, सिंचाई मतलब कुछ पानी, पानी पोछा ऐसे याद रख सकते हो, तो कॉलिन जानते हैं हाँ, तो पोछा ऐसे याद रख सकते हो कॉलिन वाला। अकाल आयोग की स्थापना की तो मैकडोनल्ड, मैकडोनल्ड का बर्गर मिलता है, खाए कभी नहीं, हम तो सिर्फ बाहर से देखे, खाए कभी। तो अकाल से, अकाल मतलब भुखमरी और उधर खाने पीने वाला आइटम ऐसे रिलेट कर सकते हो। तो अकाल आयोग की स्थापना किसके अध्यक्षता में की गई? एंटनी मैकडोनल्ड। तो मैकडोनल्ड याद रख लेना। पुलिस, तो पुलिस फौजी, फौजी से याद रखना फ्रेजर, एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में पुलिस आयोग का गठन किया गया था। विश्वविद्यालय आयोग, यूनिवर्सिटी रैली, रैली निकलते नहीं सब कॉलेज वॉलेज लोग तो ये ज़्यादा पार्टिसिपेट करते हैं, है ना। तो थॉमस रैली की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग यूनिवर्सिटी कमीशन का गठन हुआ था। ठीक, इतना क्लियर याद रहेगा तो इसको याद रखना। 1905 में बंगाली विभाजन इसी के समय में हुआ। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की। किसने बंगाल के विभाजन के आंदोलन का नेतृत्व किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र, ये दो नेता तो देखे ही थे। तो ये हो गया आपका कि, क्या खत्म, लॉर्ड कर्जन के बारे में खत्म। फिर बंगाल विभाजन से रिलेटेड और कुछ पॉइंट है, किसने बंगाल के विभाजन के आंदोलन का नेतृत्व किया? सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र। कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था? पूर्व तथा पश्चात के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक था रविन्द्रनाथ टैगोर। ये पढ़े लिखे व्यक्ति थे, इनको लगता था कि यहाँ का कल्चर उतना अच्छा नहीं है जितना ब्रिटेन का कल्चर है, जितना वेस्टर्न कल्चर है। तो ये वेस्टर्न कल्चर और वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करते थे। और वेस्टर्न जो सरकार थी, मतलब ब्रिटिश की सरकार थी, उसके भी काफ़ी ज़्यादा समर्थक थे। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को सर रविन्द्रनाथ टैगोर बोला जाता था, क्योंकि सर की उपाधि किसने दी थी? ब्रिटेन ने, मतलब ये ब्रिटिशर्स के समर्थक थे। लेकिन उनका ये भ्रम टूट गया जब जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ, तब ये अपनी उपाधि त्यागे। देखिए अब मैं ब्रिटिश सरकार के साथ नहीं हूँ। क्लियर? चलिए तामेश सर आ गए हैं, बाकी पॉइंट कल देखेंगे। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं का बहिष्कार सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? कृष्ण कुमार मित्र ने। ये दोनों बंगाल के नेता थे, बंगाली नेता, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन में भाग नहीं लिया मुसलमान और किसानों ने, और महिलाएँ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। पहली बार बोले मौका मिला है आंदोलन करने का, घर में तो कर ही रहे इतने साल से बोले, ठीक, अब बाहर भी करें, ठीक है। अब कांग्रेस, बनारस, कलकत्ता, सूरत अधिवेशन कल और पढ़ लेंगे, रिवाइज हो जाएगा। नहीं, ज़्यादा पढ़ा दूँगा दिक्कत हो जाएगा। पढ़ के आना, ऐसा लगता है कि हाँ आज सब समझ आ गया, कल इसको नहीं देख के आओगे भूल जाते। ठीक है, मैं भी एक नज़र देख के आता हूँ तब याद रहता है। ठीक, तो आपको भी देख के आना है दो तीन नज़र।